Hello friends, welcome back to your channel matric channel. मैं हूं समीम अहमद सैफ़ी। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Ohm's law. Ohm's law क्या होता है? किसी चालक में बहने वाली विद्युत धारा उस चालक के सिरों के बीच लगे विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। I directly proportional to B या B directly proportional to I। कहने का मतलब यह है किसी तार में बहने वाला जो इलेक्ट्रिक करंट होता है वो उसके सिरों के बीच लगे वोल्टेज के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। अगर करंट बढ़ेगा तो वोल्टेज बढ़ेंगे, करंट घटेगा तो वोल्टेज घटेंगे। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब समझ गए, अगर एक चीज़ बढ़ाएं तो दूसरी भी बढ़नी चाहिए, एक चीज़ घटे तो दूसरी भी घटनी चाहिए। तो Ohm's law की परिभाषा क्या लिखेंगे हम, डेफिनेशन। पहले मैं हिंदी में बता देता हूँ, बाद में इंग्लिश में बता देता हूँ। हिंदी में इस तरह से लिखेंगे Ohm's law. पहले हेडिंग डालेंगे ओम का नियम, फिर लिखेंगे किसी चालक में बहने वाली धारा उस चालक के सिरों के बीच लगे विभवांतर के अनुक्रमानुपाती होती है। फिर नीचे लिखेंगे I directly proportional to B, फिर नीचे लिख देंगे B equal to I R. R नीचे लिखेंगे जहाँ पर आर एक कांस्टेंट है, प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। अंग्रेजी में अगर इंग्लिश में हमें लिखना है तो हम हेडिंग डालेंगे Ohm's law, लिखेंगे the current flowing through a conductor, The current flowing through a conductor is directly proportional to the electric potential across the ends of the conductor. This is called Ohm's law. Clear? बाकी सारी चीज़ें इसी तरह से लिख देंगे। फिर नीचे एक B और I में एक ग्राफ बना देंगे, क्योंकि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो आपको पता ही है कि रेजिस्टेंस का ग्राफ जो होगा वो स्ट्रेट लाइन होगा। इस तरह से, जैसा कि मैं फोटो में दिखा रहा हूँ आपको, इस तरह से एक ग्राफ बना देंगे, आपका Ohm's law कंप्लीट हो जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Ohm's law डिफाइन करने ज़रूर आता है। तो ये जो फॉर्मूला है B equal to I R, हमें कई सारे क्वेश्चन सॉल्व करने के काम आता है। जिस तरह से अब ये Ohm's law, ओम का जो फॉर्मूला है ये B equal to I R. Friends यहाँ पर आर जो है रेजिस्टेंस है, जिसकी एसआई यूनिट क्या होती है, ओम, और इसको इस साइन से शो करते हैं। इसकी एसआई यूनिट क्या होती है, ओम, इसको इस साइन से शो करते हैं। वोल्टेज की एसआई यूनिट आपको पता है वोल्ट होती है। इलेक्ट्रिक करंट की एसआई यूनिट आपको पता है एम्पियर होती है। हम कौन से साइन से इसको शो करते हैं, ओम के साइन से। अब ये फॉर्मूला हमारे न्यूमेरिकल्स करने के भी काम आता है। इसके छोटे-छोटे एक न्यूमेरिकल्स देखते हैं। फॉर एग्जांपल मान लिया हमने 6 वोल्ट की बैटरी से छः वोल्ट की बैटरी से बारह बारह ओम का कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड है। रेजिस्टेंस का मतलब कोई बल्ब लगा लो या हीटर लगा लो, ये कनेक्टेड है। क्या कहा हमने, छः वोल्ट की बैटरी से बारह ओम का कोई रेजिस्टेंस कनेक्टेड है, हमें I find करना है। तो हम क्या करेंगे, इस फॉर्मूले में पुटअप कर लेंगे B equal to I R. B की जगह वोल्टेज रख लेंगे, कितने हैं हमारे six, equal to I into R कितना है हमारा ट्वेल्व। ट्वेल्व को हम अपॉन में ले जाएंगे क्योंकि I equal to हो जाएगा सिक्स अपॉन ट्वेल्व। सिक्स से इसको कैंसिल करेंगे तो ये कैंसिल होके कितना आएगा, ट्वेल्व से जब सिक्स को डिवाइड करेंगे ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, जीरो पॉइंट फाइव एम्पियर। तो इस तरह से हम इससे फाइंड कर सकते हैं क्वेश्चन कई तरह के। तो ये क्लियर हो गया होगा। अब ऐसी ये तीन चीज़ें हैं, इलेक्ट्रिक पोटेंशियल, इलेक्ट्रिक करंट और रेजिस्टेंस। तीनों में से दो चीज़ें आपको देगा, दो की वैल्यू आपको देगा, तीसरी की वैल्यू आपसे पूछेगा। तो इसी तरह से फॉर्मूला लगा के थोड़ा मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके आप आंसर निकाल के उसकी यूनिट सामने लिख देंगे तो आपका ईजिली जो है आप इसके न्यूमेरिकल भी कर सकते हैं। तो इसी क्वेश्चन के साथ मैं विदा लेता हूँ। मैं था समीम अहमद सैफ़ी, फिर हाजिर होता हूँ आपके लिए कोई नया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर। धीरे धीरे स्लो मोशन में पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय।